नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ब्रिश्चिक मीन एस्पेशल में तो आईए आज के वीडियो की सुरुआत करते हैं और जानते हैं कि ब्रिश्चिक रासी वाले जातकों के लिए आज का दिन यानि की 20 अप्रेल 2020 का दिन कैसा बीतने बाला है लेकिन सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ आज के पंचांग के बाड़े में आज तिथी है तिरोदशी नक्षत्र है पुरबा भाद्रपद पक्ष है क्रिस्न पक्ष और दिन है शोमबार आज के दिन सुर्यूदय हो रहा है पांच बज के पच्चास मिनट में और सुर्या क्षास्त है 6 बज के पचास मिनट में रितू है ग्रिश्म आज का दिन काल है तेरह घंटे का और महिना है वैसाख आज आपकी लिए शुब समय है 11 बज के चोबंग मिनट ऐम से 12 बज के 46 मिनट पी-एम तक अशुब काल सुरू होता है बारह बज के 46 मिनट से 1 बज़ के 38 मिनट तक और दुबारा है 3 बज़ के 22 मिनट से 4 बज़ के 14 मिनट तक राहू काल सुरू होता है 7 बज़ के 27 मिनट एम से 9 बज़ के 5 मिनट एम तक और दिसासूल है पूरब दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग अब बात करेंगे आपके आज के दिन के बाड़े में परंतु उससे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें इसके बेल आइकन को ओल पे आउन कर दें और इस वीडियो के नीचे जै बजरंग बली आपके आज के दिन का भाग्यशाली रंग भाग्यशाली अंक और अनोखा टोटका है तो आप उसे भी देखें और आज माने का प्रयास करें आपका शमय शांदर हो जाएगा सबसे पहला है आपका श्वास्त दोस्तों श्वास्त के लिहाज से आपका शमय सामाने से थोरा सा बेहतर रहने वाला है आज के दिन अपने चुस्ती और फुर्ती को मजबूत करने के लिए अपने चुस्ती फुर्ती को और बढ़ाने के लिए आप एकसरसाइज का सहारा ले यह आपके श्वास्त के लिए काफी ज्यादा आवश्यक है अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका श्वास्त आपका पूरा शाथ देगा वैसे अगर आपके धन संपत्ते की बात की जाए तो आज के दिन अपने खर्चों पे आप काबू करें और हाथ खोल कर व्या करने से आप बचने का प्रियास करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको आने वाले वक्त में पैसों की कहीं कोई समस्या नहीं होगी दोस्तों आज की दिन अपने माता पिता के श्वास्त का अपने माता पिता के रहन सहन का उनके खान पान का आप ध्यान रखें क्योंकि हो सकता है अगर अपने माता पिता के श्वास्त को आप इग्नौर कर दें तो उनका श्वास्त उनका शाथ नहीं देगा इसलिए उनके श्वास्त का आप पूरा ध्यान रखें इसके बाद बात करते हैं आपके पाड़िवारिक जीवन के वाड़े में दोस्तों पाड़िवारिक जीवन के लिहाज से आपका समय सामाणने से थोरा सा नीची रहने वाला है आज के दिन अपने घर पड़िवार के माहोल को आप बेह प्रेम शम्बंध के लिहाद से आपका समय अच्छा रहने वाला है आज से पहले अगर आपके प्रेमी या आपकी प्रेमिका के साथ आपका शम्बंध खराब हो गया हो आप दोनों में नोक जोक हो गया हो तो आज के दिन अपने शम्बंध को आप बेहतर करने का प्रयास करें अपने प्रेमी या अपनी प्रेमिका के साथ अपने शंबंध को अगर आप मजबूत करने का प्रियास करते हैं तो आज के दिन आपका भग भी आपका साथ देगा इसके बात बात करते हैं आपके कामकाज के बाड़े में दोस्तों आज के दिन से अगर अपने कामकाज में अपने काड़े छितर में आप कोई बदलाब करना चाहते हो तो आप बदला बिल्कुल भी न करें क्योंकि आपके कामकाज का माहौल आज के दिन सामाने रहने वला है अगर अपने कामकाज में आप कोई पडिवर्तन करते हो तो यह आपके लिए बेहतर नहीं रहेगा इस बात को आप याद रखें इसके बात करते हैं आपके आज के दिन के भाग्यशाली अंक के बाड़े में दोस्तों आज आपके लिए भाग्यशाली अंक है चार यानि की फोर और भाग्यशाली रंग है आपके लिए सिल्वर और सफेद तो अब बात करते हैं आपके आज के दिन के उपाई के बाड़े में दोस्तों उपाई ये है कि आज के दिन आप गड़ीब लोगों की शहायता करें अगर आपके आसपास कोई लाचार हो, बेबस हो, भूखा हो तो स्विक्ति की आप शहायता करें आर्थिक रूप से, सारिडिक रूप से और मांसिक रूप से अगर आप एशा करते हैं तो आपका समय शांदर हो जाएगा और कहीं कोई समस्या नहीं होगी तो दोस्तों इस वीडियो को आप लाइक कर दें, हर जगह सेयर कर दें, मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में धन्यवाद